हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे फार्मेसी चैनल में वेलकम है। फ्रेंड्स, जैसे को पता है कि इस चैनल के माध्यम से हम ऑल ओवर इंडिया की पैरामेडिकल फार्मा इंडस्ट्री वैकेंसी कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक डाउट जो है Pharmacy Council में एक डाउट क्लियर करेंगे कि बहुत सारे कैंडिडेट का क्या है कि रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाता है, तो जब वो प्रमाण पत्र आता है रजिस्ट्रेशन का Pharmacy Council ऑफ इंडिया से, तो उसमें क्या है कि बहुत सारे कैंडिडेट का एड्रेस चेंजिंग में मिस्टेक आती है या फिर डेट ऑफ बर्थ में, जन्म तिथि जिसे बोलते हैं, उसमें यदि आपकी कोई करेक्शन कराना है, जैसे कि आपका डेट चेंज हो गया है, डेट गलत आ गया है, मंथ गलत आ गया है, ईयर गलत आ गई है, तो इसके रिगार्डिंग आपको एक सॉल्यूशन बताएंगे किस तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, जैसे कि आप सभी को पता है कि Uttar Pradesh Pharmacy Council of India ने ये क्या है कि ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से फार्मासिस्ट की सर्विस अप्लाई कर दी है। अब आपको फिजिकली जाना नहीं पड़ेगा, मोस्टली आपको क्या ऑनलाइन वर्क करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, जिन भी कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ या जन्म तिथि में कोई मिस्टेक है तो आप ऑनलाइन तरीके से इसे करेक्ट नहीं करा सकते। इसमें कोई करेक्शन आप ऑनलाइन तरीके से नहीं करा सकते हैं। इसका जो प्रोसीजर है वो अभी भी आपको फिजिकली जाना पड़ेगा Pharmacy Council of India Lucknow के लिए। यदि आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आपको लखनऊ फिजिकली जाना पड़ेगा। वहाँ पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आपको हम बताते हैं किस तरीके से आपको फिल करना पड़ेगा और किस तरीके का वो प्रारूप होता है, उसका हम प्रो-, प्रोसीजर बताएंगे और किस तरीके से आपको फिल करना है। ठीक है फ्रेंड्स, कितना टाइम लगेगा आपका अपडेट होने के लिए, उसका कंप्लीट प्रोसीजर बताएंगे। इस तरीके का फॉर्म आपको क्या है कि Pharmacy Council of India Lucknow में आपको एक विंडो पर जाना है, जिसका अभी भी जो क्रमांक है वो एट नंबर है। वहाँ से आपको जाकर के इस फॉर्म को लेना है। वहाँ से आपको जाकर के ये पता भी कर लेना है कि कहाँ पर ये फॉर्म मिलेगा। मोस्टली क्या है कि अभी भी ये फॉर्म विंडो नंबर एट पर मिल रहा है, तो आगे किस विंडो पर मिलेगा आपको, आपको वहाँ से जाकर के इन्फॉर्मेशन लेनी पड़ेगी। यहाँ पर जब आप इसे देखेंगे तो यहाँ पर लिखा होता है the registrar Uttar Pradesh Pharmacy Council Lucknow. तो यहाँ पर सिंपली आपको सबसे पहले क्या करना है, जो ये बॉक्स नंबर दिख रहा है आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, इसके सामने अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो प्रमाण पत्र मिला है आपको registration ID Pharmacy Council of India की तरफ से बाई पोस्ट के माध्यम से, उस पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, उसे आपको फिल करना है। उसके बाद में क्या करना है, यहाँ पर देखिए आप लिखा हुआ है काइंडली करेक्ट दिस. तो इसमें आपको क्या करना है, आपको करेक्ट भरना है, आपको कौन सी डेट ऑफ बर्थ चाहिए, आपकी जो गलत थी उसको फिल नहीं करना है। इसमें आपको करेक्ट डिटेल्स में क्या भरना है, सबसे पहले आपको अंकों में लिखना है, जैसे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ है दो दस दो हज़ार एक, दो दिन है, दस महीना है और दो हज़ार एक ईयर है, तो आपको सबसे पहले अंकों में लिख देना है। उसके बाद में नीचे आपको टू अक्टूबर 2001 लिख देना है। ठीक है फ्रेंड, इस तरीके से आप इस तरीके से करेक्ट डिटेल में यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद में नीचे आपको नेम लिखना है, जो आपके रजिस्ट्रेशन नंबर पर आपका नेम है, फुल नेम जो भी है आपका। नीचे आपको फादर्स नेम लिखना है। उसके बाद में नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ फिर पुनः रिपीट करनी है, इसमें आपको अपनी रिपीट करना है डेट ऑफ बर्थ को। उसके बाद में आपको अपना एड्रेस बताना है, जो आपके जो रजिस्ट्रेशन नंबर क्रमांक है प्रमाण पत्र का, उस पर जो मेंशन है उस पर आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको फॉर्म में नीचे लिखेगा थैंक यू योर फेथफुली, अपना नाम लिख देना है यहाँ पर। यहाँ पर सिंपली अपना नाम लिखना, उसके नीचे आपको अपना सिग्नेचर करना है और नीचे आपको कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है, अपना जो भी मोबाइल नंबर एक्टिव हो जो आपने मेंशन किया हो अपना यहाँ पर मेंशन कर देना है। उसके बाद में आपको डेट लिख देनी है यहाँ पर, किस डेट को आपने ये एप्लीकेशन सबमिट किया है। उसके बाद में आपको वहाँ पर पूछना है इसे कहाँ पर जमा करना है। मोस्टली अब क्या है फ़िलहाल की डेट में, अब जो मोस्टली आज, आज जो पीसीआई काउंसिल में जो ये फॉर्म अप्लाई करके बाद में जमा जो करना पड़ता है वो विंडो नंबर तीन में जमा करना पड़ता है। आगे आप इसका इन्फॉर्मेशन ले लेना किस विंडो में आपको जमा करना है। और इसके रिगार्डिंग कोई भी आपको कोई लिंक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, विदाउट लिंक आपका ये ठीक होगा। विदाउट करेक्शन आपका मोस्टली क्या है टेक्निकली एरर होती है, इसमें आपको कोई भी लिंक लगाने की ज़रूरत नहीं है, यह हम आपको सजेशन देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.